Hey everyone, how are you all? So कैसे हो आप लोग? सो, जिस बुक की हम बात कर रहे हैं उस बुक का नाम है It ends with us और ये बुक लिखी है Colleen Hoover ने। सो लास्ट वीडियो हमने देखी थी वीडियो नंबर 39। अब यहाँ से शुरुआत होती है वीडियो नंबर 40 की और ये है बुक में चैप्टर नंबर 29। सो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, जिन लोगों ने मुझे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो नहीं करा, अगर आप चाहो तो मुझे वहाँ जाके फॉलो कर सकते हो, उन सब के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। अब जो Allysa होती है ना, वो Rylee और Lily के बगल में ना काउच पर आराम से बैठ जाती है और कहती है ना, मैं बहुत मिस करती हूँ यार तुम्हें Lily, मैं सोच रही हूँ ना कि मैं एक दो दिन या इसी हफ्ते में ना काम पे दोबारा से वापस आ जाऊँ। अब जो Lily ना वो हंसती है क्योंकि जिस तरीके का वो कमेंट कर रही थी, और Lily कहती है ना, मैं तो नीचे ही रहती हूँ यार, तुम तो मुझसे हर दिन मिलती हो और तुम मुझे कैसे मिस कर सकती हो फिर। अब जो Allysa है ना वो थोड़ा ठीक होकर बैठती है, कहती है चलो ठीक है, मैं तुम्हें सच बताती हूँ, मैं तुम्हें मिस नहीं कर रही, मैं अपने काम को मिस कर रही हूँ और तो मैं इस घर से बाहर निकलना चाहती हूँ यार। अब लगभग ना छः हफ्ते हो चुके थे जब से Rylee पैदा हुई थी और जो Lily है ना वो सोचती है कि भाई मुझे नहीं लगता ये काम पे वापस आएगी या कैसे काम करेगी ये, क्योंकि अब भाई उसके पास Rylee है, उसका बच्चा है, तो उसकी उसको टेक केयर करनी चाहिए। अब जो Lily है ना वो Rylee की नाक पे किस करती है और कहती है ना Allysa से, तुम Rylee को भी साथ लेके आओगी ना। अब जो Allysa होती है ना अपना सर हिला के मना करती है, कहती नहीं तुम मुझे बहुत बिजी रखती हो यार और Marshal इसकी देखभाल कर लेगा। अब जो Lily है ना उसे मजाक में कहती है तुम्हारे पास इसके लिए लोग नहीं है क्या। अब जो Marshal होता है ना वो वहाँ से गुजर रहा होता है और जब ये वो सुनता है ना तो Marshal Lily को कहता है श्श Lily, हमारी बेटी के सामने ऐसे अमीरों वाली बात मत करो यार, ये तो ब्लास्फेमी है। अब जो Lily है ना ये सुन के हंसती है, वो मन में सोचती है ना कि एक हफ्ते में कई सारी रातें तो मैं यहीं पे बिताती हूँ, क्योंकि यही वो टाइम होता है ना जब मैं हंसती हूँ, क्योंकि जब से Rylee गया तो मुझे बहुत ज़्यादा अकेला सा लगता है। मैंने किसी को कुछ भी नहीं बताया, कुछ भी नहीं, ना कि Allysa को, ना Marshal को, ना अपनी मम्मी को कि क्या हुआ था हम दोनों के बीच में, ना ही Rylee ने किसी को कुछ बताया। और सबको ऐसा लगता है ना वो बस कैम्ब्रिज गया हम पढ़ने के लिए और हम सब वैसे ही हैं, वैसी चीज़ें चल रही हैं। और जो Lily है ना उसने अपनी pregnancy के बारे में भी किसी को नहीं बताया होता। वो डॉक्टर से दो बार जाके मिली थी, तब उसको पता चला था जब उस दिन रात को पहली बार जब उनकी लड़ाई हुई थी बहुत भयंकर, जब उसका सर फूट गया था, तब ऑलरेडी बारह हफ्ते बीत चुके थे और छः हफ्ते Rylee को गए हुए हो, हो गए थे। तो इसका मतलब अब Lily को टोटल अट्ठारह हफ्ते हो चुके हैं। और Lily को लगता है ना किसी ना किसी दिन तो मेरा भांडा फूट ही जाएगा, क्योंकि जिस तरीके का मेरा पेट निकलेगा तो कोई लोग तो पहचान ही लेंगे। अब Lily सोचती है ना कि जब ठंडे होती है तो चीज़ों को छुपाना ज़्यादा आसान होता है, क्योंकि भाई जब आप एक बड़ा सा बैगी स्वेटर पहनते हो और जैकेट पहनते हो ना तो किसी को पता नहीं चलेगा कि आप प्रेग्नेंट भी हो। लेकिन Lily को पता है कि उसको बताना तो है ही। वो चाहती थी ना कि वो सबसे पहले ये चीज़ Rylee को बताए, और फ़ोन पे ये चीज़ बताना बिल्कुल भी अच्छी नहीं है कि लॉन्ग डिस्टेंस कन्वर्सेशन अच्छी नहीं होगी। अब सिर्फ छः हफ्ते बचे हैं Rylee को वापस आने के लिए। वो सोचती है तब तक जैसे जैसे टाइम कट जाए और मैं पहली चीज़ Rylee को बताऊँ कि मैं प्रेग्नेंट हूँ, उसके बाद हम लोग डिसाइड करेंगे कि हमें आगे क्या करना है। अब जो Lily होती है ना वो Rylee के सामने बैठ के ना बड़े अजीब अजीब से चेहरे बना रही होती है। तो जो छोटी बच्ची होती है ना Rylee, वो हंस रही होती है बहुत ज़्यादा। अब जो Lily होती है वो बताना तो चाहती है Allysa को कि मैं प्रेग्नेंट हूँ और मैं ना वो छुपाना नहीं चाहती Allysa से, लेकिन Lily को ना कहीं ना कहीं ये लगता है कि यार उसका भाई है, अब वो इसको सब कुछ बता देगी ना तो सिचुएशन कैसी हो जाएगी।
अब जो Allysa होती है ना वो उससे पूछती है कि Rylee के बिना तुम कैसा कर रही हो, सब कुछ ठीक तो चल रहा है ना, और तुम तैयार हो उसके घर आने के लिए। अब जो Lily होती है ना सही ला के हाँ कहती है। जनरली जब भी ना Allysa ऐसे सब्जेक्ट पे बात करा करती थी Rylee से रिलेटेड, जो Lily थी ना वो सब बातों को ना टाल दिया करती थी। अब जो Allysa होती है ना वो क्या करती है, आराम से पीछे टिक के बैठती है और कहती है ना उसको कैम्ब्रिज पसंद आ रहा है। अब जो Lily होती है कहती है हाँ, और अपनी ना जीभ बाहर निकाल के Rylee के सामने हंस रही होती है। जो Rylee होती है ना वो बहुत ज़्यादा क्यूट होती है। अब जो Allysa होती है ना वो दोबारा से Lily से पूछती है क्या उसने फिगर आउट कर लिया कि जो सबवे सिस्टम है वहाँ का कैसा है। फिर Allysa ना हंसती है, कहती है ना कसम से बता रही हूँ, हर बार ना जब भी मैं उससे बात करती हूँ तो वो खो जाता है, उसको पता ही नहीं चलता कि उसको ए लाइन लेनी है उसको बी लाइन लेनी है। अब जो Lily है ना वो कहती है हाँ वो फिगर आउट कर लेगा। अब जो Allysa होती है ना वो काउच से खड़ी होती है, कस के चिल्लाती है Marshal. अब जो Marshal होता है ना वो फटाफट भाग के लिविंग रूम में आता है। Allysa क्या करती है ना Lily के हाथ से बच्चा लेती है, Marshal को दे देती है, कहती है ना तुम इसका डायपर चेंज कर दोगे। अब Lily मन में सोचती है कि अभी कुछ देर पहले तो मैंने इसका डायपर चेंज करा था। अब जो Marshal होता है ना बच्चे को गोदी में लेता है और उसकी ना नाक सहलाता कहता है तुम तो बड़ी बदबूदार लड़की हो है ना। और उन दोनों ने ना एक ही कलर की ऑनजीज पहन रखी होती है। उसके बाद क्या करते हैं, जैसे Marshal Rylee को लेके चला जाता है ना, Allysa पकड़ती है Lily का हाथ और सीधे उसको कस के लेके जाती है। Lily पूछती है कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं, लेकिन वो कुछ भी आंसर नहीं करती और वो लोग ना उनके बेडरूम की तरफ जा रहे होते हैं। जैसे ही वो बेडरूम के अंदर जाते हैं ना, Allysa फटाक से दरवाज़ा बंद करती है और वो दोनों एक दूसरे को देख रहे होते हैं। Allysa Lily को बोलती है ना तुम पहले मुझे बता दो कि तुम दोनों के बीच में क्या चल रहा है Lily. अब Lily मन में सोचती है कि मतलब ये किस बारे में बात कर रही है, और Lily को लगता है ना कि इसने मेरे पेट से तो नहीं पहचान लिया। वो फटाफट ना अपना हाथ अपने पेट पे रखती है, लेकिन जो Allysa होती है ना वो अभी भी उसको देख रही होती है, तो उसको ये लगता है कि चलो इसको पेट से तो मेरे पता नहीं चला। अब जो Allysa होती है ना वो कहती है कोई भी सबवे सिस्टम नहीं है कैम्ब्रिज इंग्लैंड में, पागल। अब जो Lily होती है ना वो बिल्कुल कंफ्यूज होती है, कहती है क्या। अब जो Allysa होती है कहती है हाँ ये मैंने स्टोरी बनाई और तुमको ना मैं बहुत टाइम से देख रही हूँ यार, तुम मेरी बेस्ट फ्रेंड हो Lily, और वो मेरा भाई है। जब भी मैं उससे बात करती हूँ ना वो बिल्कुल पहले ऐसा है ही नहीं, तुम दोनों के बीच में कुछ तो हुआ है और मुझे जानना है कि क्या हुआ है। अब जो Lily है ना वो सोचती है शिट यार, मुझे पता था ये एक ना एक दिन तो होगा, लेकिन अभी हो जाएगा ये मैंने बिल्कुल भी उम्मीद नहीं करी। वो क्या करती है ना अपना हाथ अपने मुंह पे ले आती है। वो श्योर नहीं होती कि वो बताए या ना बताए, वो कैसे बताए, क्योंकि भाई कहीं ना कहीं अंदर उसको ये चीज़ खाई जा रही थी, उसको बताना था लेकिन अभी बताना था, ये सब चीज़ों के लिए वो तैयार खुद भी नहीं थी। अब वो दोनों जाके ना आराम से बेड पे बैठ जाते हैं। अब वो कहती है ना Allysa तुम पहले बैठो। अब Lily मन में सोचती है ना कि जो भी मैं अब इसे बताने वाली हूँ इसको बहुत ज़्यादा हर्ट करेगा, तो वो आराम से बैठती है। अब जो Lily होती है ना कहती है मुझे नहीं पता यार मुझे कहाँ से स्टार्ट करना चाहिए। अब जो Allysa होती है ना वो Lily का हाथ अपने हाथ में रख लेती है और कुछ नहीं बोलती है। और अगले पंद्रह मिनट तक Lily उसको सब कुछ बता देती है, कैसे उस रात को उनकी लड़ाई हुई, उसने सर मारा, उसने एटलस को बुलाया, हॉस्पिटल गए, टाँके लगे, उसकी pregnancy के बारे में। और Lily ने उसको सब कुछ बता दिया कि पिछले छः हफ्ते वो कैसे हर रात को रोती है, उसको कितना अकेले से डर लगता है, डरी रहती है वो। और जब वो सब कुछ बता के ख़त्म करती है ना तो वो दोनों रो रहे होते हैं बहुत ज़्यादा। और Allysa के मुंह से ना एक ही चीज़ निकलता है, ओ Lily. और जो Allysa होती है ना वो बिल्कुल भी रिस्पॉन्ड नहीं करती, क्योंकि उसको पता है जो Rylee है वो उसका भाई है। और कहीं ना कहीं Allysa चाहती होगी कि भाई वो उसके भाई को माफ़ कर दे जैसे उसने पहले माफ़ करा था। उसको ये लगता होगा ना कि भाई हमें एक अच्छी फैमिली होना है, और अच्छी फैमिली होने के लिए माफ़ करना ज़रूरी है, तभी तो परिवार आगे बढ़ेगा। अब जो Allysa होती है ना वो कुछ नहीं बोलती, जो Lily है ना वो भी शांत रहती है। अब Allysa कहती है ना, मेरा भाई तुमसे बहुत प्यार करता है, वो तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है, तुमने उसकी पूरी ज़िंदगी बदल के रख दी, मैं तुम्हें बता भी नहीं सकती। एक बहन होने के नाते ना मैं तो इतना ही कहती हूँ कि तुम उसको माफ़ कर दो, और एज ए बेस्ट फ्रेंड होने के नाते ना मैं तुमसे बस इतना ही कहूँगी कि उसको कभी भी माफ़ मत करना। अगर तुमने उसको कभी माफ़ करा ना तो मैं तुमसे कभी बात नहीं करूँगी। अब Lily को ना कुछ सेकंड लगते हैं ये सब कुछ एनालाइज करने के लिए कि मतलब इतना कुछ इसने कैसे बोल दिया। और वो दोनों ना सिसकारियाँ ले रहे होते हैं रोते रोते। अब वो दोनों एक दूसरे को हक कर लेते हैं क्योंकि उनको पता है कि वो दोनों Ryle से कितना प्यार करते हैं, वो लोग Ryle से कितनी नफरत भी करते हैं। अब कुछ मिनट बाद ना जब ये लोग रो के ख़त्म हो जाते हैं, जो Allysa होती है ना वो टिश्यू पेपर लेके आती है, दोनों अपनी आंखें वाँखें पोंछते हैं। अब जो Lily होती है ना कहती है तुम मेरी आज तक की सबसे अच्छी बेस्ट फ्रेंड हो। अब जो Allysa होती है कहती है ना मुझे पता है और मैं ना बेस्ट आंट बन के दिखाऊंगी। और वो क्या करती है ना Lily की तरफ देख के स्माइल करती है, कहती है ना Lily तुम्हारा बच्चा होने वाला है ना, और ये चीज़ ना बड़ी एक्साइटमेंट में बोलती है। पहली बार Lily को लग रहा होता है ना कि हाँ भाई उसकी जो pregnancy है ना उस पर कोई तो खुश हो रहा है। अब जो Allysa होती है ना वो कहती है मैं तुमसे झूठ नहीं बोलूँगी, लेकिन हाँ मैंने तुम्हें पहले ही नोटिस कर लिया था कि तुम ना थोड़ा वज़न गेन करने लगी हो, मुझे लगा कि तुम बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो, तुम काफ़ी कुछ खाने लगी हो जब से Ryle छोड़ के गया है। अब जो Allysa है ना फटाफट अपनी अलमीरा खोलती है, अलमीरा से एक बैग निकालती है और कहती है ना अब मेरे पास ना बहुत सारे मैटरनिटी क्लोथ्स हैं जो तुम पहन सकते हो जब तुम प्रेग्नेंट होगी तो। और वो फटाफट ना एक सूटकेस में निकाल के वो कपड़े डालने लगती है और वो तब तक उसमें कपड़े डालती है ना जब तक वो ओवरफ्लो ना हो जाए। अब जो Lily होती है वो कहती है यार तुमने तो आज तक कभी कपड़े पहने नहीं। वो एक कपड़ा उठाती है ना उस पर अभी तक बिल्कुल नया वाला टैग लगा होता है और कहती है ये तो डिज़ाइनर है यार, मैं तो उनको सब गंदे कर दूंगी। अब जो Allysa होती है ना वो हंसती है, कहती है ना कोई बात नहीं, मुझे ये वापस नहीं चाहिए, अगर मैं दोबारा से प्रेग्नेंट होंगी ना तो मैं बहुत ज़्यादा कपड़े नए ले लूँगी क्योंकि मेरे पास बहुत सारे लोग हैं ये ख़रीदने के लिए। वो क्या करती है ना एक टी शर्ट होती है हैंगर से निकालती है और कहती है ना इसको ट्राई करो। अब जो Lily है ना अपनी शर्ट उतारती है और जब वो मैटरनिटी शर्ट पहनती है ना तो Lily को भी शीशे में दिख रहा होता है कि यार हाँ उसको लोगों को पता तो चल जाएगा ईजिली कि वो प्रेग्नेंट है और ये चीज़ ना कभी मैं किसी से छुपा नहीं सकती। अब जो Allysa होती है ना वो Lily के पेट पे हाथ रखती है, कहती है यार तुमने पता लगाया ये लड़का है लड़की। Lily है ना वो सर हिला के मना करती है, कहती है मुझे जानना भी नहीं है। अब जो Allysa होती है ना कहती है मैं तो बस प्रार्थना कर रही हूँ ना ये लड़की हो और जो हमारी बेटियाँ होंगी ना वो बेस्ट फ्रेंड होंगी। अब इतने में ना उनको एक आवाज़ आती है कि Lily, और जब वो लोग दोनों पीछे मुड़ के देखते हैं ना तो खड़ा होता है भाई Marshal दरवाजे के पास, और वो देखता है ना कि जो Allysa है उसका हाथ है Lily के पेट पे और उसने बताया था कि वो प्रेग्नेंट है। अब भैया वो ना Lily की तरफ फिंगर पॉइंट आउट करके कहता है you Lily, तुम्हें रियलाइज़ भी हुआ कि तुम प्रेग्नेंट हो। अब जो Allysa है ना वो चुपचाप दरवाजे के पास जाती है और कहती है ना Marshal को, कुछ चीज़ें ऐसी होती है ना जो तुम्हें कभी रिपीट नहीं करनी होती, और अगर तुमने वो रिपीट करी तो तुम मुझे कभी भी अपनी वाइफ मत बुलाना। ये वो एक चीज़ है, समझ में आ गए। अब जो Marshal होता है ना वो अपनी आंखें बड़ी करता है, कहता है यस मैं समझ गया, Lily प्रेग्नेंट नहीं है। फिर Marshal Allysa के ना माथे पे किस करता है और कहता है ना मैं Lily को ये नहीं कहूँगा कि Lily कॉन्ग्रेचुलेशंस, एब्सोल्युटली कुछ भी नहीं हुआ यार, और सब कुछ पहले जैसा ही तो है। अब जो Allysa होती है ना वो Marshal को पीछे करके ना दरवाज़ा बंद कर देती है, और जो Allysa होती है वो Lily को कहती है ना हमें तो यार गोद भराई का प्लान करना पड़ेगा।
अब जो Lily होती है कहती है नहीं मैं ना पहले Ryle को बताना चाहती हूँ। अब जो Allysa होती है ना कहती है यार हमें गोद भराई के लिए उसको बताने की क्या ज़रूरत है, हम लोग ये चीज़ सीक्रेट रखेंगे, सिर्फ तुम्हारे और मेरे बीच में रहेगी और हम उसको तब तक नहीं बताएंगे जब तक वो आएगा नहीं यहाँ पे। अब जो Allysa होती है ना वो अपना लैपटॉप निकालती है और पहली बार ना Lily को ये अच्छा लगता है कि वो प्रेग्नेंट है और उस चीज़ की खुशी ना Lily भी फील कर पा रही होती है। तो ये था इस वीडियो में एंड आई होप सो ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। So thank you and stay connected.